बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है मेडिसिन का डिस्काउंट रेट कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं। अब देखें यहाँ पर फार्मेसी के अंदर हमारे पास कुछ रिकॉर्ड ऐसे होते हैं कि जिसमें हमें अपने, अ, जो भी हमारी यहाँ मेडिसिन होती हैं इसके ऊपर डिस्काउंट अप्लाई होता है। अब डिस्काउंट को कैलकुलेट कैसे किया जाता है, अब मान लीजिए कि जैसे मैं आपको यहाँ पर एक छोटी सी पहले एक एग्जाम्पल देता हूँ, उसके बाद हम अपनी शीट के ऊपर चलते हैं। मेरे पास कोई भी एक मेडिसिन का कार्टन है जिसकी जो प्राइस है 5000 है। अब इसके ऊपर मुझे जो है यहाँ पर 5% का जो है वो डिस्काउंट दिया जा रहा है। अब 5% को कैलकुलेट करना है कि मुझे 5% डिस्काउंट जो आफ्टर प्राइस होगी वो कितनी होगी। तो मैं यहाँ पर इक्वल लगाता हूँ और अपने अमाउंट को सेलेक्ट करता हूँ, मल्टीप्लाई करवा दूंगा जितना मुझे परसेंट डिस्काउंट दिया जा रहा है, और उसके बाद मैं कर दूंगा एंटर। तो देखिए मेरे पास यहाँ पर आ चुका है 250, यानी 250 का डिस्काउंट मिल रहा है। अब अगर मैं इक्वल लगाता हूँ, 5000 में से माइनस कर देता हूँ 250 को, उसके बाद जब मैं एंटर करता हूं तो मेरे पास अमाउंट क्या आ रहा है 4750। इसका मतलब है कि इस अमा-, अमाउंट पे 5% डिस्काउंट मिलने के बाद मेरी जो प्राइस है वो कितनी हो गई है 4750। अब अगर आपको डायरेक्टली यही अमाउंट दे दिया जाए, जैसे आपके पास है 4750, इसको मैं डिलीट कर देता हूं। अब इसके अगर आपके पास डायरेक्टली अगर आपके पास ये वाली अमाउंट हो और आपसे कह दी जाए कि इस पे हमने 5% डिस्काउंट करके दे दी है, तो 5% अप्लाई करने के बाद इसकी एक्चुअल अमाउंट कितनी है वो आपको कैसे कैलकुलेट करनी है वो हम इस शीट के ऊपर देखेंगे। अब मेरे पास देखें यहाँ पर कुछ ही मैंने इनिशियल, अ, जो मेडिसिन हैं उनके यहाँ पर नेम लिखे हैं, उसका जो भी कोड है या जी आर नंबर है वो लिखा हुआ है। अब ये जो हमारे पास प्राइस है 8000, 9000, 15000, तो ये हमारे पास जो है वो डिस्काउंट के बाद वाली प्राइस है। अब डिस्काउंट से पहले प्राइस क्या है वो हम बताते हैं। अब 8000 हमें जो मिला है यहाँ पर प्राइस, तो वो 10% अप्लाई होने के बाद मिला है, लेकिन इनिशियल प्राइस के अंदर हम देखेंगे कि 10% डिस्काउंट से पहले इसकी एक्चुअल प्राइस कितनी थी, तो उसको आपको कैलकुलेट करना है। तो मैंने यहाँ पर लगाना इक्वल और यहाँ सीलिंग का जो फॉर्मूला है इसे मैं यहाँ पर अप्लाई कर दूंगा। अब यहाँ मुझसे पूछेगा नंबर। अब नंबर के लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले आपकी जो प्राइस है जो कि डिस्काउंट के साथ है इसको आप सिलेक्ट करेंगे, डिवाइड कर देंगे और उसके बाद ब्रैकेट ओपन करेंगे, 1 अप्लाई करेंगे, माइनस कर देंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर डिस्काउंट वाले सेल को सेलेक्ट कर लेना है, ब्रैकेट क्लोज कॉमा, और यहाँ पर आपको सिग्निफिकेंस आपको 100 यहाँ पर राइट डाउन करना है, ब्रैकेट क्लोज करके आप कर देंगे एंटर। जैसे एंटर कर देंगे तो देखें यहाँ पर आपके पास एक्चुअल प्राइस आ चुकी है, यानी कि जो आपके पास पैनाडोल जो भी जितना आपके पास कार्टन है उसकी प्राइस आपको बता रहा है कि वो नाइन एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड है। जब 10% का डिस्काउंट निकाला तो उसकी प्राइस कितनी हो गई यहाँ पर 8000 हो चुकी है।
इसी तरह से आप यहाँ पर जब इस फॉर्मूले को कर देंगे ड्रैग, तो जैसे आप ड्रैग करेंगे तो जितनी मेडिसिन की जो प्राइस ओरिजिनल होंगी वो भी आपके रिकॉर्ड में आ जाएंगी। तो ये बहुत ही एक आपको मैं एक, अ, अच्छा फार्मूला बता रहा हूँ जिससे आपकी बहुत हेल्प करेगा। फार्मेसी के अंदर बहुत सारी जो मेडिसिन्स होती हैं वो आपके पास कुछ प्राइस जो है वो डिस्काउंट के साथ भी आ जाती है जब आप उसको परचेस करते हैं, तो आप अपने रिकॉर्ड के अंदर जो है वो इस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर एक कॉलम बनाकर जैसे आपके पास जो मेडिसिन सेल हो चुकी हैं तो उनका रिकॉर्ड भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अ, जिसके पास जो आपने सेल कर दिए हैं, डिलीवर कर दिए हैं, तो उसके आगे यस लिखा हुआ है, जो नहीं हुई है उनके आगे आपने यहाँ पर नो लिख दिया है। अब हम देखेंगे टोटल परसेंटेज जो है वो आपके पास डिलीवरी की कितनी है, कितनी आपने सेल कर दी है और कितनी नहीं हुई है, तो उसको आप यहाँ पर परसेंटेज में कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने इक्वल लगाना है और काउंट इफ का जो फॉर्मूला है ये आपको राइट डाउन करना है। अब सबसे पहले आपसे यहाँ पर पूछेगा रेंज, तो रेंज के लिए आपको क्या काम करना है, आपने ये डिलीवरी वाला कॉलम जितनी आपकी रेंज होगी ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। एफ फोर से लॉक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर कॉमा लगाना है। अब कोटेशंस यानी क्राइटेरिया की बात कर रहे हैं तो आपने यहाँ पर जो है वो इस तरीके से इसको अप्लाई करना है, कोटेशन लिखना है और यहाँ पर आपने यस लिखना है, कोटेशन क्लोज करना है, कॉमा, अच्छा कॉमा नहीं, ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। फिर इसके बाद आपको यहाँ पर डिवाइड का साइन लगाना है और आपने यहाँ पर काउंट ए का जो फॉर्मूला है ये आपको यहाँ पर राइट डाउन कर लेना है। अब काउंट ए के बाद आपको वैल्यू पूछेगा तो वैल्यू के अंदर आपने दोबारा से डिलीवरी वाले पूरे सेल को सेलेक्ट कर लेना है, एफ फोर से इसको भी आपने लॉक कर देना है, ब्रैकेट क्लोज करके आप कर देंगे इंटर। जैसे आप इंटर कर देंगे तो आपके पास आंसर आ चुका है। इसको, अ, परसेंटेज में लाने के लिए यहाँ पर आप परसेंटेज पे क्लिक कर दीजिएगा तो देखिए यहाँ पर आपको बता रहा है कि कितने परसेंट जो है वो सेल है। अभी डाटा शॉर्ट है तो इसलिए आपको यहाँ पर शॉर्ट इस तरीके से दिखा रहा है। अब इसी सेम फॉर्मूले को आपने यूज करना है, आपने दोबारा से इक्वल लगाया, काउंट इफ का फॉर्मूला आपको राइट डाउन करना है, रेंज के अंदर आपको यहाँ पर डिलीवरी वाला कॉलम सेलेक्ट करना है, उसके बाद एफ फोर से लॉक करेंगे और नेक्स्ट कॉमा लगाकर आपने कोटेशंस के अंदर आपको नो लिखना है, कोटेशन क्लोज कर देनी है आपको और उसके बाद ब्रैकेट क्लोज और डिवाइड कर देंगे काउंट ए के फॉर्मूले से और यहाँ पर वैल्यू के अंदर भी आपको यही कॉलम सेलेक्ट करना है, एफ फोर से लॉक करके ब्रैकेट क्लोज करके आप कर देंगे इंटर। तो इस वाले फॉर्मेट को भी आपने परसेंटेज के अंदर जो है वो क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर अगर आप इनको प्लस भी करते हैं तो आपके पास हंड्रेड परसेंट आएगा, यानी कि सेवन सिक्सटी सेवन परसेंट आपकी डिलीवरी यानी आपकी सेल हो चुकी है और थर्टी थ्री परसेंट जो है वो आपकी सेल नहीं हुई है। तो इस तरीके से आप जो है अपनी मेडिसिन्स की, अ, डिस्काउंट प्राइस और उसकी इनिशियल प्राइस को कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको आज की क्लास में बताया। तो तब तक इस क्लास की प्रैक्टिस कीजिए, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।